हालेलुया। परमेश्वर की हजूरी में आप सभी लोगों का स्वागत है। परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे, प्रभु यीशु मसीह की तारीफ करें, परमेश्वर की महिमा करें, उसके नाम को ऊंचा करें। वह सर्वशक्तिमान परमेश्वर है। सचमुच में हमारा परमेश्वर अद्भुत महान है। आज की प्रार्थना को जरूर सुने। आज की प्रार्थना के द्वारा मेरा विश्वास है कि आपके हर एक बंधन टूटने जा रहे हैं। शैतान नहीं चाहता कि आज की प्रार्थना को सुने, क्योंकि उसे पता ही जब आप प्रार्थना सुनना शुरू करेंगे वो प्रार्थना आपके जीवन में काम करेगी, आपको आज़ाद करेगी हर एक बंधनों से। बंधन टूटेंगे, हर एक शैतानी स्पिरिट छोड़ कर जाएगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु यीशु की तारीफ और धन्यवाद यीशु। मैं प्रार्थना करती हूँ जो शैतान रोक रहा है जिन्हें प्रार्थना सुनने के लिए, प्रभु यीशु दया करना उन लोगों के लिए प्रार्थना करती हूँ जो शैतान रोकता है प्रार्थना सुनने के लिए, रिसीव करने के लिए, ग्रहण करने के लिए। प्रभु यीशु के नाम में जा हर एक गलत मन यीशु के नाम में दूर हो जाए, हर एक रुकावटें दूर हो जाए। आज की प्रार्थना को सुनते आज आपका जीवन बदलने जा रहा है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु दया कर अनुग्रह दे एक एक जनों को छू ले, चाहे वो कोई भी हो, यीशु मसीह के सामर्थ्य में बंधन टूटे और आजाद हो जाए यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। हालेलुया। तो subah ki prarthana में आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, धन्यवाद यीशु। कितने लोग चाहते हैं कि आपका जीवन शांति में रहे, आपकी जो लाइफ है सुपर ब्लेस्ड रहे, बीमारी ना रहे, प्रॉब्लम ना रहे। तो वचन यही कहता ना दुख होगा, ना रात होगी, ना अंधेरा होगा, ना प्रॉब्लम होगी, ना समस्या होगी। हालेलुया। परमेश्वर शांति का राजकुमार है और आपके हृदय में शांति से भर देगा, अनुग्रह से भर देगा। आज सुबह के समय में सचमुच परमेश्वर अपनी शांति आपके अंदर उंडेलने जा रहा है। हर एक श्रापित चीज़ें भागने वाली यीशु के सामर्थ्य नाम में छोड़कर पीढ़ी से पीढ़ी से जो श्रापित चीज़ें ने आपको जकड़ा हुआ है, पकड़ के रखा हुआ है, चाहे वो कोई भी वर्ड्स है, कोई भी ऐसी चीज़ें हैं या बीमारी है या प्रॉब्लम्स है, शैतान आपकी लाइफ को बर्बाद कर रहा है, अब वो नहीं कर सकता। बोलो मैं मसीह में हूँ। सभी जन बोलो मैं परमेश्वर का हूँ। बोलो मैं यीशु मसीह का हूँ। आपका एक एक किया गया अंगीकार ब्लेसिंग को लेकर आ रहा है, छुटकारे को लेकर आ रहा है, चंगाई को लेकर आ रहा है। जब आप कहते हैं मैं यीशु का हूँ, मैं मसीह का हूँ, तो शैतान डरता है, अरे ये भी मसीह का हो गया, ये भी परमेश्वर का हो गया, ये भी यीशु का हो गया, ये भी यीशु की हो गई। बोलो मैं परमेश्वर का हूँ, मैं यीशु की हूँ। जो लोग आज़ाद होना चाहते हैं, जो शैतान को, बीमारी को, प्रॉब्लम को अपने जीवन से भगाना चाहते हैं, बोलो मैं परमेश्वर की हूँ, बोलो मैं परमेश्वर का हूँ। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, धन्यवाद यीशु। तो कितने लोग तैयार हैं आज की सुबह की प्रार्थना को सुनने के लिए और वचन में को सुनने के लिए, ताकि आज के वचन के द्वारा आपकी हर एक बंधन शापित चीजें छोड़कर जाने वाली। आमीन। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। परमेश्वर का वचन कहता है कि सचमुच में जो परमेश्वर की उपस्थिति में रहता है, जो परमेश्वर के प्रेजेंस में बैठना जिनको अच्छा लगता है, उसकी प्रेजेंस में आप बैठेंगे कैसे, उसके प्रेजेंस में आप रहेंगे कैसे, कैसे रहोगे? प्रार्थना के द्वारा।
जब आप प्रार्थना करते हो तो आप उसकी प्रेजेंस में बैठते हो। जब बाइबल पढ़ते हो तो आप दिखाते हो, ये ये बताते हो कि परमेश्वर मुझे आपकी प्रेजेंस में रहना अच्छा लगता है, मुझे आपकी प्रेजेंस में बैठना अच्छा लगता है। आप प्रार्थना करते हो, आप प्रभु की महिमा करते हो, आप वर्शिप में जाते हो, आप मसीह पुस्तकें पढ़ते हो। हालेलुया। फिर आप टीवी नहीं देखते, आप सीरियल नहीं देखते, मूवी नहीं देखते, फालतू चीज़ों को आप नहीं देखते हो, क्योंकि आपका इंटरेस्ट प्रभु यीशु मसीह में है। हालेलुया। परमेश्वर का वचन कहता है कि जो परम प्रधान छाया स्थान में बैठा रहे वह सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। ठिकाना मतलब शांति पाएगा। हालेलुया। ये ठिकाना और इस शांति का मतलब ये है, मान लो कि आप धूप, कड़कती धूप में आप खड़े हैं और जैसे आप रूम में आते हैं तो वहाँ ठंडा सा रहता है, या फिर सोच लो कि आप हिल एरिया में गए, पहाड़ी इलाके में गए हैं और ठंडक से आपको टच कर रही है, ब्रीथिंग लेने में, ब्रीथ करने में बहुत ठंडक महसूस हो रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। सोचो ये ठंडक प्रभु आपके दिलों में देने वाला है, शांति आपके दिलों में देने वाला है। क्यों देने वाला है? क्योंकि अब आप परमेश्वर के प्रेजेंस में रहना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, परमेश्वर के सुनना चाहते हैं, उसको वचन को ग्रहण करना चाहते हैं। तो ये मेरा विश्वास है कि परमेश्वर आपको ब्लेस्ड करने जा रहा है, आशीषित करने जा रहा है, अनुग्रह पे अनुग्रह से भरने जा रहा है प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आमीन। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो। तो कितने लोग आनंदित हैं, कितने लोग खुश हैं? प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, धन्यवाद यीशु। कितने लोग आज आनंदित हैं? आमीन। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। मेरा विश्वास है कि परमेश्वर आपको ब्लेस करेगा। मेरा विश्वास है आज के वचन के द्वारा हर एक शापित चीजें टूट रहे हैं। आमीन। आज का वचन है इक्यानवे भजन संहिता, उसका पहला अध्याय, उसके इक्यानवे अध्याय का पहला वचन, और उसके बाद हम पढ़ेंगे पांच और छह वचन। आमीन। तो वचन कहता है जो परम प्रधान के छाया स्थान में बैठा रहे वह सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। ये ये वर्ड है, यह ब्लेसेड वर्ड है। सभी जन बोलो आमीन। बोलो मैं इस वचन को ग्रहण करता हूँ, ग्रहण करती हूँ। परमेश्वर के प्रेजेंस में रहना, उसकी उपस्थिति में चलना। हो सकता है बाहर जा रहे हैं, अंदर आ रहे हैं, खाना बनाते हैं, आप काम में जाते हैं, आप बिजनेस करते हैं, आप हो सकता है मार्केट जाते हैं, आप कहीं भी जाते हैं, कहीं भी आते हैं, किसी से बात भी करते हैं, तो हर समय परमेश्वर की प्रेजेंस से भरे हुए दिखाई देते हैं। आप कभी भी संसार के साथ मेल मिलाप नहीं करते, आप दो रंगी बातें नहीं करेंगे, आप गलत बातें को इजाज़त नहीं देंगे अपनी लाइफ में काम करने के लिए। हालेलुया। क्योंकि आपको पता है कि आप कौन हैं, आप परमेश्वर के जन हैं, और ये आपको सूट नहीं करता कि आप उन बातों में जाएं, उन चीज़ों में जाएं। आमीन। हालेलुया। कितने को समझ में आ रहा है? तभी एक विश्वासी परमेश्वर के प्रेजेंस में रहना, उठना, सीखना, बैठना, खाना पीना सीख जाता है, तो सचमुच में परमेश्वर की उपस्थिति से वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। जी हर दिन जब प्रार्थना में रहता है, हर दिन वर्शिप कर, हर दिन, तो वो परमेश्वर की उपस्थिति से भरता जाता है, भरता जाता है, भरता जाता है, और उसको परमेश्वर अपनी शांति से भी देता जाता है, देता जाता है, देता जाता है, और आपको भी दे रहा है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। आज जो प्रार्थना और वचन को सुन रहे हैं, आप परमेश्वर की प्रेजेंस को पसंद कर रहे हैं।
आप उसकी सुनना चाहते हैं, आप वचन को सुनने के लिए वेरी वेरी इंटरेस्टेड है, आपका हृदय मगन है परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। आप हर दिन subah ki prarthana वचन को सुनते हो, दैट मीन्स आपका हृदय आनंदित रहता है, उसके वचन को लेने के लिए तैयार रहता है, सुनने के लिए तैयार रहता है। इसका मतलब आप बता रहे हो कि सचमुच मुझे परमेश्वर के प्रेजेंस में रहना अच्छा लगता है। हालेलुया। तो अब क्या होगा जब आप परमेश्वर के प्रेजेंस में रहते रहोगे तो? और वचन कहता है कि तू न रात के भय से डरेगा और न उस तीर से जो दिन को उड़ता है, न उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है, और न उस महारोग से जो दिन दोपहरी में उजाड़ता है। Hallelujah. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. कोई प्लेग, कोई महामारी, हालेलुया, कोई रोग न उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है, न उस महारोग से जो दिन दोपहरी में, न उस महारोग से जो दिन दोपहरी में उजाड़ता है। आमीन। परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुम्हें आजाद करूंगा। हालेलुया। तू न डरेगा कहता है। हो सकता है जब बीमार में है, हो सकता है दर्दों में, हो सकता है परेशानी में है, आपको कुछ समझ में नहीं रहा क्या करूं। बोलो मेरा परमेश्वर महान है। बोलो मैं यीशु की हूँ। बोलो मैं यीशु का हूँ। बोलो मैं परमेश्वर का हूँ। हालेलुया। बोलो आज से मैं परमेश्वर के प्रेजेंस में रहूँगा, उसकी उपस्थिति में चलूँगा, उसके वचन को पढ़ूंगा, हर दिन बाइबल मेडिटेट करूंगा, करूंगी, हर दिन मैं प्रार्थना में बैठूंगा, प्रार्थना में बैठूंगी। बोलो परमेश्वर का वचन ही मेरे जीने का मकसद है, आधार है। बोलो मुझे वचन से सांस मिलती है। बोलो मुझे यीशु से जीवन मिलता है। बोलो यीशु मसीह ही मेरा सब कुछ है। बोलो मेरे बंधन को तोड़ने वाला, मेरे परिवार को ठीक करने वाला, मुझे कर्ज से आज़ाद करने वाला। बोलो नशा से आज़ाद करने जा रहा है, परिवार को ठीक करने जा रहा है। बोलो सब कुछ यीशु से मिलता है। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। मैं आपको सच सच बताना चाहती कि हमारा परमेश्वर बहुत महान है। परमेश्वर के पीछे चलो, उसके निकट आओ तो वो भी तुम्हारे निकट आएगा। लिखा है कि नहीं लिखा है? प्रभु के निकट आओ तो वो भी तुम्हारे निकट आएगा। आमीन। आज कितने लोग चाहते कि प्रभु आपके निकट आए? कितने लोग चाहते कि परमेश्वर आपकी प्रार्थना को सुने? कितने लोग चाहते किसी प्रार्थना को सुनकर सुने ही नहीं परंतु उत्तर भी दे और उत्तर चंगाई, छुटकारा, ब्लेसिंग के साथ दे। तो तैयार हो जाओ, वाचा बांधो, प्रभु के निकट आओ। बोलो परमेश्वर मैं तैयार हूँ। बोलो परमेश्वर मैं तैयार हूँ तेरे पीछे चलने के लिए, तेरे काम करने के लिए, गवाही देने के लिए। बोलो बोलो परमेश्वर मैं तैयार हूँ, परमेश्वर मुझे इस्तेमाल कर तेरे राज्य के लिए। बोलो मैं तैयार हूँ परमेश्वर, आज से मैं अलग दायक जीवन जीऊंगा, जीऊंगी। आज से मैं संसारिक बातों में नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगी। आज से मैं इधर उधर की बातों को ना करूंगा परमेश्वर। बोलो परमेश्वर मुझ पर दया कर। हो सकता है बड़े प्रॉब्लम में फंस चुके हैं, कोर्ट केस चल रहा है और कुछ भी समाधान नहीं हो रहा है, परेशान है आप। हालेलुया।
कई ऐसे जिनको सस्पेंड कर दिया गया है, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुझे तेरे जॉब को रिस्टोर करूंगा। आमीन, हालेलुया। परमेश्वर कहता है मैं सब कुछ ठीक करूंगा। तो आज ही विश्वास के साथ आए, परमेश्वर के करीब आए और सचमुच में परमेश्वर ठीक करेगा, आपको ब्लेस करेगा, बंधन टूटेंगे, आज़ाद हो जाएंगे, सब कुछ सही हो जाएगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, और आपकी लाइफ सेम न रहेगी। आमीन, हालेलुया। सभी जन अपने आप को सरेंडर करें। मैं प्रार्थना करती, वचन कहता तू न रात के भय से डरेगा और न उस रोग से, उस महामारी से जो दिन दोपहर में उजाड़ता है। कोई महारोग कुछ भी आप पर अटैक नहीं कर पाएगा। यदि आज अटैक हुआ है, लेकिन यदि आज आप प्रार्थना में है परमेश्वर के सम्मुख में, तो परमेश्वर को आज़ाद करने वाला है। कई ऐसे हैं जो फास्टिंग प्रेयर में बैठ गए हैं, कई ऐसे हैं जो अपना जीवन सौंप रहे हैं परमेश्वर को, कई ऐसे परमेश्वर के निकट आ रहे हैं, अपने पाप से पश्चाताप कर रहे हैं, माफ़ी मांग रहे हैं। आज मांगो परमेश्वर से माफ़ी, वो आपको जीवन देगा, वो आपको छुटकारा देगा, बंधन टूट जाएंगे यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, और आपकी लाइफ बिल्कुल भी सेम न रहेगी। आमीन। तो कितने लोग तैयार हैं मसीह में? प्रिय भाइयों बहनों, तैयार हो जाओ, परमेश्वर की उपस्थिति में आ जाओ, परमेश्वर के करीब आ जाओ, और परमेश्वर सब कुछ ठीक करने जा रहा है। आमीन। और आपकी लाइफ सेम न रहेगी। आइए अपने आप को सरेंडर करिए, हमें गवाही को सुनेंगे और उसके बाद हालेलुया मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी। प्रभु यीशु की तारीफ हो, प्रभु यीशु का धन्यवाद हो।
इस ब्रदर का नाम अमन है और ये दिल्ली से आए हैं और ये brother the God heaven church के साथ दिसंबर 2023 से कनेक्टेड है और ये क्रिसमस और न्यू ईयर की मीटिंग में परमेश्वर के भवन में आए थे। और ये ब्रदर बताते हैं कि कैसे परमेश्वर ने इनके जीवन में कार्य किया। सभी जन ध्यान से सुनेंगे। ये ब्रदर बताते हैं कि एक साल से इनके स्टोन थी, यानी कि पत्थरियां थी, और वो तीन थी, एक 20 एम एम की, एक 5 एम एम की, एक 2 एम एम की। और ये बताते हैं कि इनको कई बार किडनी में इतना प्रॉब्लम होता था क्योंकि जो, जो स्टोन्स थी, जो ये पत्थरियां, तीन पत्थरियां थी, वो इनकी किडनी में थी। और ये बताते हैं कि उसकी दर्द के कारण, क्योंकि वो दर्द इनके सहने के बाहर हो जाता था। और ये ब्रदर बताते हैं कि उसके लिए इन्हें लगातार डॉक्टर के पास जाना पड़ता था। और ये ब्रदर बताते हैं कि ये तीन दिन उ-, इस दर्द के कारण, जो कि इनको स्टोन का पेन हो रहा था, उसके कारण ये तीन दिन हॉस्पिटल में रहे। और ये ब्रदर बताते हैं क्योंकि ये अभी कुछ ही छः महीनों से ही परमेश्वर की हजूरी के साथ कनेक्टेड हैं और ऑनलाइन हर एक सुबह शाम की प्रार्थना को ये रेगुलर सुन रहे हैं और परमेश्वर के वचन पर विश्वास करने लगे हैं। प्रभु को और भी ज़्यादा नज़दीक से ये जानने और पहचानने लगे हैं कि वो परमेश्वर अद्भुत और बड़े कामों को करते हैं। और जब ये ब्रदर बड़ी मीटिंग में क्रिसमस में आए थे तो इन्होंने तब भी परमेश्वर के अद्भुत कामों को गवाहियों के रूप में परमेश्वर के भवन में सुना था और देखा भी था। और ये ब्रदर बताते हैं कि लास्ट रविवार 28 अप्रैल को ये ब्रदर बताते हैं कि मैंने फास्ट रखा था और क्योंकि इनको स्टोन्स थी, ये तीन पत्थरियां थी, जिसके कारण ये ब्रदर बताते हैं कि ये फास्ट नहीं कर पाते थे। बहुत सारे ऐसे काम थे जो ये, जो ये नहीं कर पाते थे, क्योंकि इन्हें ये लगता था कि मुझे दर्द हो जाएगी और मुझे मेडिसिन भी लेना है। और ये ब्रदर बताते हैं कि लास्ट संडे की मीटिंग में इन्होंने फास्ट किया और ये ब्रदर बताते हैं कि सिर्फ तीस मिनट का फास्ट इन-, इन्होंने किया और तीस मिनट ही ये भूखे रह पाए थे। और ये ब्रदर बताते कि जैसे ही प्रार्थना सभा शुरू हुआ था, जब ये बताते कि स्टार्टिंग प्रेयर हो रहा था, और ये बताते कि उसी दौरान इन्होंने बड़े विश्वास के साथ रिसीव किया कि आज मैं विश्वास के साथ फास्टिंग के साथ परमेश्वर के सम्मुख आया हूँ। और ये ब्रदर बताते कि जैसे ही इन्होंने स्टार्टिंग प्रेयर को अपने घर में ऑनलाइन ऑन किया, और ये ब्रदर बताते हैं कि प्रे-, प्रार्थना के दौरान ही पाँच एम एम और दो एम एम की जो पत्थरियां थी वो इनके यूरिन के ज़रिए ब-, इनकी बॉडी से बाहर आई। और जो कि आप देख पा रहे हैं वो जो छोटे-छोटे से जो टुकड़े हैं वो, वो स्टोन्स जो थी वो स्टार्टिंग प्रेयर में ये ब्रदर बताते हैं कि बाहर आ गई थी। और ये ब्रदर बताते हैं कि फिर इन्होंने खाना खाया और उसके बाद ये लगातार जो लास्ट रविवार यानी अट्ठाईस अप्रैल को जो संडे की प्रार्थना सभा चल रही थी, और ये ब्रदर बताते हैं कि रेगुलर प्रार्थना सभा में बने हुए थे। और बताते हैं कि जब पास्टर जी मास प्रेयर कर, कर रहे थे और कहते हैं कि जब उसमें घोषणाएं हो रही थी तो मैं पॉजिटिव वर्ड हर एक को रिसीव कर रहा था। और ये ब्रदर बताते हैं कि अभी मास प्रेयर पूर्ण रीति से समाप्त भी नहीं हुई थी और जो बीस एम एम की स्टोन इनके किडनी में रह गई थी, और ये ब्रदर बताते हैं कि वो भी मास प्रेयर के दौरान इनके किडनी से बाहर आ गई यूरिन के जरिए। सभी जन जोरदार इस अद्भुत और जीवित गवाही के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करें, क्योंकि ब्रदर बड़े विश्वास के साथ परमेश्वर के साथ संगति कर रहे थे और परमेश्वर ने इनके विश्वास का आदर किया और इन्हें एक बड़ा छुटकारा परमेश्वर ने इस स्टोन से, इन पत्थरियों से दिया है। स-, स-, सभी जन जोरदार तालियों के साथ इस अद्भुत और बड़ी गवाही के लिए प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करेंगे। ये ब्रदर बताते हैं कि जब अभी इनकी पाँच एम एम और दो एम एम की स्टोन्स जब बाहर आ गई थी, और ये ब्रदर बताते हैं कि उसके बाद इन्हें बहुत ज़्यादा दर्द होने लगा और ये कहते हैं कि मैंने सोचा कि अब बहुत ज़्यादा दर्द है, मेरे सहने से बिल्कुल बाहर है। बोलते कि अब मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ेगा और इसका और ज-, जैसे डॉक्टर सजेस्ट करेंगे, प्रिस्क्राइब करेंगे, मैं उसके अनुसार करूँगा। और फिर भी ये बताते हैं कि जो, अ, प्रार्थना सभा जो लास्ट रविवार की चल रही थी, फिर भी ये दर्द के साथ ही बैठे रहे कि चलो और थोड़ा प्रार्थना कर लेता हूँ, थोड़ा और प्रार्थना कर लेता हूँ। और परमेश्वर ने सच में बड़े विश्वास का इनके का आदर किया और अद्भुत और छुटकारा दिया है। सभी जन एक बार फिर से परमेश्वर का धन्यवाद करें इस दिए गए छुटकारे के लिए। जोरदार ताली के साथ सभी जन परमेश्वर का धन्यवाद करें।
कितनी एमएम की थी इनकी स्टोन?
बीस बीस एम एम की थी, एक पाँच एम एम की थी, एक दो एम एम की थी। जो पाँच पाँच एम एम की थी वो कट के दो भागों में निकली है।
इतनी सारी थी। हालेलुया। और कितनी रहती है?
पास्टर जी कोई नहीं है अब।
तो बोलो ना कि सारी निकल गई है।
हालेलुया।
हालेलुया।
तीनों की तीनों पथरियां बाहर निकल चुकी है। सभी जन परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए।
इसलिए जब मास प्रेयर की जाती है तो पवित्र आत्मा मुझे बताता है, और मैं आपको last Sunday to last Sunday से मैं आपको बता रही हूँ कि आप परमेश्वर के विजिबल ग्लोरी को देखने वाले हैं। मतलब देखेंगे अपने शरीर में, अपने अंदर में कि परमेश्वर आपका ट्रीटमेंट करना शुरू कर चुका है। जो लोग विश्वास करते हैं, जो लोग मीटिंग को अटेंड कर रहे हैं, जो लोग मास प्रेयर में जो घोषणाएं होती है उसको रिसीव करते हैं अपने लाइफ के लिए, अपने शरीर के लिए जो जो बोला जाता है। हालेलुया। कई लोग सोचते होंगे कि ये ऐसा ही हो रहा है, लेकिन ये ऐसा ही नहीं है ये। हालेलुया। और जब घोषणा की जाती है तो आपने रिसीव करना है, उसे ग्रहण करना है, आपको सिर्फ बोलना ही है। और कौन ट्रीटमेंट करने के लिए चला जाता है? तो देखो परमेश्वर कितना अद्भुत काम करता है। जब घोषणाएं की जाती है और जब उसे रिसीव करते हैं तो परमेश्वर बंधन को तोड़ देता है। हालेलुया। क्या कर देता है? बोले वो बंधनों को तोड़ देता है। जोर से ताली बजा इस बड़ी गवाही के लिए। जो कितनी एमएम थी?
एक 20 एमएम की थी, एक 5 एमएम की और एक 2 एमएम की।
और जब इतने एमएम की जब पथरी होती तो क्या होता है ब्रदर, मुझे बताना जरा।
नहीं, रास्ता नहीं था निकलने का। चार एम एम और नीचे से उस नली का साइज नौ एम एम होता, उससे फालतू निकल नहीं सकती।
देख लो। हालेलुया। कितने को समझ में आ रहा है? आप बताओ ये गवाही झूठ की है कि सच्ची की है? बहुत लोग कहते हैं कि ऐसा ही है, अरे चर्च में ऐसा ही होता है, वैसा ही होता है, कई लोग ऐसे बोलते हैं। हालेलुया। ब्रदर, हमने आप आपने कभी मुझसे बात की है?
नहीं, नहीं पास्टर जी।
कभी मैंने आपको फोन किया है?
नहीं पास्टर जी।
कभी भी नहीं किया है?
नहीं, कभी
बस आपने मीटिंग अटेंड किया और आप ऑनलाइन ही जस्ट सुन रहे थे। तो फिर जो यहाँ बैठे हैं उन लोगों को तो और मिल जाना चाहिए था जो ऑनलाइन सुन के इतना पा चुके हैं। हालेलुया। कितने को समझ में आ रहा है? प्रभु यीशु की तारीफ हो। तो देख लो उतना जगह नहीं थी निकलने की, लेकिन वो क्रिएटर को पता है कि कैसे निकालना और परमेश्वर को निकालना आता है। हालेलुया। बोलो वो मेरा ग्रेट, बोलो मेरा फिजिशियन है, बोलो बोलो वो मेरा कौन है? वो डॉक्टर है, वो जीसस है। बोलो जो सब कुछ बदलने की ताकत और शक्ति और समर्थ रखता है। बोलो जिसके लिए कोई भी बात असंभव नहीं है। बोलो यदि आप ऑपरेशन के लिए बुक किए गए हैं, आपके विश्वास के द्वारा, आपके फास्टिंग के द्वारा, जब अभी इन्होंने बताया कि कितनी देर की आपने फास्टिंग, कभी आपने फास्टिंग की है?
हाँ जी, सिर्फ तीस मिनट की की थी। हाँ जी, फर्स्ट टाइम।
ये फर्स्ट टाइम फास्टिंग थी देख लो, फर्स्ट टाइम फास्टिंग जिन्होंने किया उनका प्रभु ने कितना बड़ा आदर भी कर दिया।
जी।
हालेलुया। ये मत सोचो कि हम पूरे दिन फास्टिंग करते तो हमारा आदर नहीं करता, ऐसा नहीं है। परमेश्वर आपको देख रहा है, आपको परख भी रहा होगा और एक बड़ी गवाही के लिए प्रभु आपको तैयार कर रहा है। हालेलुया।
अब कोई पथरी नहीं है?
नहीं, कोई पथरी नहीं है।
कोई नहीं?
कोई भी नहीं।
ऊंची ऊंची बोलो, कोई भी नहीं?
कोई भी पथरी नहीं है।
हालेलुया। जोर से ताली बजाए, परमेश्वर का धन्यवाद करें, जोर से जोर से परमेश्वर की महिमा करेंगे। हालेलुया। हालेलुया। आइए सभी जन अपनी आंखों को परमेश्वर, सभी जन अपनी आंखों को बंद करें, परमेश्वर के निकट आए। मैं प्रार्थना करती हूँ, परमेश्वर दयालु है, करुणा निधान पिता परमेश्वर है। आज जितने लोग आज सुन रहे हैं, आज की प्रार्थना को पवित्र आत्मा छुए, इसी वक्त बंधन टूट जाए, दुष्ट आत्मा के काम खत्म हो जाए आपकी लाइफ से, प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। पवित्र आत्मा शूले शूले और बंधन टूटे, दुष्ट आत्मा छोड़ कर जाए, होली गोस्ट फायर यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में जाए। ओ रबा खत्ता नमः शांति रडबा शांति रडबे केंति रडबे केत्ति रडबे केति रडबा गति रडबा गति रा। मैं प्रार्थना करती हूँ दुष्ट शक्ति छोड़कर जाए यीशु मसीह के नाम में। ये शैतान दूर हो जा, तेरा कोई अधिकार नहीं है। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में Holy Ghost fire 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 in the mighty name of Jesus Christ. प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। रबा खत्ता नमः शांति रडबा शांति रडबे केंति रडबे केति रडबा गति रा। पवित्र आत्मा शूल है, पवित्र आत्मा शूल है, पवित्र आत्मा शूल है, बंधन टूट जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। होली गोस्ट फायर, हर एक दुष्ट शक्ति, हर एक शैतानी ताकतों को मैं इसी वक्त डांटती हूँ, स्पिरिट जाए, हर एक गंदी आत्मा छोड़कर जाए, हर एक दुष्ट के कामों से आजाद हो जाए, हर एक शैतानी चीजें छोड़कर जाए। ओ रबा कत्ता नमः शांति रडबा शांति रडबे केंति रडबे केति रडबा गतिरा। प्रभु यीशु दया करो, प्रभु यीशु दया करो, प्रभु यीशु दया करो, प्रभु यीशु दया करो, प्रभु यीशु दया करो। हालेलुया। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus, thank you Jesus. मैं प्रार्थना करती दुष्ट आत्मा के काम इसी वक्त छोड़कर जाए, होली गोस्ट फायर यीशु के नाम में जाए, यीशु के नाम में जाए, यीशु के नाम में जाए, यीशु के नाम में जाए। गंदी आत्मा, दुष्ट आत्मा, तेरा कोई अधिकार नहीं है, यीशु के नाम में जा, होली गोस्ट फायर। हालेलुया। रबा कत्ता नमा शांति रबा शांति रबा कंति रबे केंति रबे के रबा गदिरा। प्रभु यीशु आप दया करो, प्रभु यीशु आप सहायता करो, प्रभु यीशु आप मदद करो, प्रभु यीशु आप सहायता करो। Holy Ghost fire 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 in the mighty name of Jesus Christ. यीशु के नाम में जाए, यीशु के नाम में जाए। मैं प्रार्थना करती हूँ आजाद हो जाए, मैं प्रार्थना करती यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में जाए। हालेलुया। रबा कत्ता नमा संति रबा शांति रबा कंति रबे शांति रबे कित्ती रबे कित्ती रबा गदिरा। प्रभु जी दया करो, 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 प्रभु जी दया करो। ओ रबा खत्ता नमा शांत, कितने लोग बीमार है, दर्दों में, प्रॉब्लम में फंसे, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में जाए। हर एक दुष्ट के अटैक को मैं ठानती होली गोस्ट फायर जो आपके लाइफ में काम करे, हर एक अंधेरे को इसी वक्त होली गोस्ट फायर, हर एक रात हर होली गोस्ट फायर, हर एक महामारी होली गोस्ट फायर, हर एक शैतानी चीजें होली गोस्ट फायर, तेरे मुंह में आग कंगर जाए, तेरे कोई अधिकार नहीं है। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में छोड़कर जाए, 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 जाए। प्रभु यीशु जो सहायता करता है, मदद करता है, छुड़ा ले तेरे नाम की महिमा के लिए। परमेश्वर दया कर इसी वक्त कई लोग आज निगेटिव हो चुके हैं, कई लोग डिप्रेशन में जा चुके हैं, होली गोस्ट फायर यीशु के नाम में जाए। मैं प्रार्थना करती हूँ जो लोग आज बहुत ज़्यादा परेशान हुई हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों में हैं, कई फैमिलीज परेशान हैं, कर्जाई हो चुके हैं, नशाओं में पड़े हुए हैं, जकड़े हुए हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या होगा, प्रभु के हाथ में सौंपा। मैं प्रार्थना करती, वचन ये कहता मेरे निकट आओ तो मैं तुम्हारे निकट आऊँगा। मैं प्रार्थना करती प्रभु के निकट आए, परमेश्वर आपके निकट आएगा, वो आपको छुड़ा लेगा और वह छुड़ाने जा रहा है। हर एक बंधुआई से आज़ाद हो जाए, हर एक दुष्ट शक्ति से आज़ाद हो जाए, होली गोस्ट फायर सर से लेकर पाँव तक चंगे हो जाए। जितने जो लोग बीमारी में प्रॉब्लम है, होली गोस्ट फायर फायर यीशु के नाम में चंगे हो जाए, यीशु के नाम में चंगे हो जाए, यीशु के नाम में हर एक दर्द से आज़ाद हो जाए, यीशु के नाम में हर एक स्किन की एलर्जी से आज़ाद हो जाए, घुटने के दर्द से आज़ाद हो जाए, आर्थराइटिस के रोग से आज़ाद हो जाए, हड्डी के दर्द से आज़ाद हो जाए, पीठ के दर्द से आज़ाद हो जाए, हेडेक और डिप्रेशन से आज़ाद हो जाए, सिर की दर्द से आज़ाद हो जाए, पीठ की दर्द से आज़ाद हो जाए। मैं प्रार्थना करती चंगे और आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य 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 नाम में। पवित्र आत्मा को छू रहा है, Holy Spirit touch, Holy Spirit touch. ए दुष्ट आत्मा निकलो, निकल यीशु के नाम में, तेरे कोई अधिकार नहीं है। शैतानी चीजों को मैं टांटती, Holy Ghost fire fire fire. पवित्र आत्मा छू ले, पवित्र आत्मा छू ले और चंगे और आजाद हो जाए। देखो पवित्र आत्मा को छू रहा है, गंदी आत्मा निकल यीशु के नाम में, तेरा कोई अधिकार नहीं है। शैतानी अधिकार को आपके जीवन से इसी वक्त में हटाती और रिमोट करती, कैंसिल करती। होली गोस्ट फायर फायर। परमेश्वर की आग उतरे, परमेश्वर की आग उतरे, चंगे हो जाए और आजाद हो जाए। जो चल नहीं पाते यीशु के नाम में पवित्र आत्मा के सामर्थ्य की तरह चलने लगे। चल यीशु के नाम में चल, उठ खड़े हो जा। यीशु के नाम में बोलने लगो, यीशु के नाम में चलने लगो, यीशु के नाम में देखने लगो, यीशु के नाम में सुनने लगो। हर एक बंधन टूट जाए, श्रापित चीजें छोड़कर जाए, तेरा कोई अधिकार नहीं है यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम है। प्रभु दया करो, प्रभु छू लो, प्रभु मदद करो, प्रभु सहायता करो। रबा बाबा बाबा सदा रबा कदे रबा शांति रबा खंती रबे के तेरे रबा कदे। प्रभु यीशु सचमुच में महान है और सचमुच में सब कुछ बदल दिया। हम तेरा धन्यवाद करते हैं छुटकारा देने के लिए। प्रभु मदद कीजिए, सहायता कीजिए, अनुग्रह और सामर्थ्य से भर दीजिए। परमेश्वर अद्भुत काम करने वाला, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। छुटकारा देने वाला परमेश्वर तेरा धन्यवाद करते हैं। सेनाओं का यहोवा परमेश्वर हम तेरा धन्यवाद करते हैं। अगुवाई करने वाला परमेश्वर तेरा धन्यवाद करते हैं। बंधन को तोड़ दिया, छुटकारे को दे दिया। हम परमेश्वर आपका धन्यवाद करते हैं। सेनाओं का यहोवा श्रापित चीजें छोड़कर जा चुकी है, बंधन टूट चुके, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। सारी प्रार्थना को सुनिए, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। अपने महिमा से भर दिए, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। आमीन। परमेश्वर अपने नाम की महिमा के लिए खड़ा कर, हर दिन चला परमेश्वर तेरी उपस्थिति में ले चल। और पिता पुत्र पवित्र आत्मा की तारीफ करते, अपनी महिमा से भर दे परमेश्वर, ब्लेस कर परमेश्वर, अनुग्रह दे और शांति दे परमेश्वर, दया कर। इसी वक्त, इसी वक्त जो रोगी वाला बिस्तर है, इसी वक्त उसको उलट को ठीक कर देते यीशु के नाम में। हर एक गंदी आत्मा दुष्ट आत्मा छोड़कर जा चुकी, हेडेक और डिप्रेशन जा चुके हैं। हालेलुया। प्रभु तेरा धन्यवाद करते। कई नशे में है, यीशु के नाम हर तरह के नशे से आजाद हो जाए, निगेटिव चीजें छोड़कर जाए, व्यभिचार की आत्मा छोड़कर जाए, जो फैमिली में जो हस्बैंड वाइफ को लेकर परेशान है, यीशु के नाम में आजाद हो जाए, एक मन हो जाए। होली गोस्ट फायर यीशु के नाम में एक करते हैं, एक कर देते हैं। यीशु के टूटा हुआ परिवार जुड़ जाए, टूटे हुए रिश्ते जुड़ जाए, जिनके रिश्ते नहीं आ रहे यीशु के नाम में बेस्ट रिश्ते की घोषणा करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। प्रभु दयालु है, करुणा निधान पिता परमेश्वर, दया कर, दया कर, दया कर, दया कर, दया कर। वो रबा नमा शांति रे बेखंती रे बेखंती रे रबा फैमिली मेंबर में हर एक एक जनों को प्रभु शूले छोटे से लेके बड़ों तक को प्रभु तेरे हाथों में देते, हर एक यूथ को, हर एक जवान लड़के लड़कियों को तेरे हाथ में देते हैं।
मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर हर एक यूथ को बचा, हर एक लड़के लड़के जवान को बचा। परमेश्वर दया कर शूल बंधन टूटे, रास्ते खुल जाए। सिर्फ प्रार्थना को सुनने धन्यवाद करते हैं। इनके हाथों के कमाई को सोर्स और हिस्से को ब्लेस कर गवाही के साथ खड़ा कर, तेरी मर्जी पूरी हो। सर प्रार्थना को सुनने हम तेरा धन्यवाद करते हैं। अपनी महिमा से भरती हम तेरा धन्यवाद करते हैं। गवाही के साथ खड़ा करते धन्यवाद करते हैं। ये जहाँ भी जाते प्रभु सरदर्द के बारे में रखते हैं, यीशु मसीह के लहू में कवर करते हैं। तेरी मर्जी पूरी उनके जीवन में और आशीष कर परमेश्वर। आज के दिन सुपर ब्लेस्ड हो। बोलो आज के दिन मैं प्रभु तेरे हाथ में देता हूँ, देती हूँ। आज के दिन को प्रभु यीशु हम तेरे हैंड ओवर कर देते हैं। आज का दिन सुपर ब्लेस्ड हो, आरोग्यता दे, छुटकारा दे दिया, चंगाई दे दिया, तेरा धन्यवाद करते उसके कोड़े खाने के द्वारा। बोलो यीशु के कोड़े खाने के द्वारा हम चंगे हो चुके हैं। बोलो मैं चंगी हो चुकी हूँ। बोलो मेरा सारा जीवन यीशु का है। चाहे आप कर्जाई हो, चाहे प्रॉब्लम में हो, चाहे समस्या, चाहे कोर्ट केस चल रही है या फैमिली प्रॉब्लम चल रही है, बोलो मेरा सारा जीवन यीशु का है। बोलो मैं आज से परमेश्वर के पीछे चलूंगा, चलूंगी। बोलो मैं परमेश्वर के पीछे हंड्रेड परसेंट चलूंगा, चलूंगी। बोलो मेरा जीवन यीशु का है। मैं लगदायक जीवन जीऊंगी, जीऊंगा। मैं पवित्रताई में रहूंगा, रहूंगी। और इसी वक्त तेरे घबराहट छोड़कर जा रही है। आमीन, हालेलुया। परमेश्वर शूर है। जो फॉरेन कंट्री से देख रहे हैं, आजाद हो, जिनके डॉक्यूमेंट पेपर है, मैं ब्लेस करती हूँ, वीज़ा के साथ ब्लेस करती हूँ। यीशु के नाम बंधन टूटे, आजाद हो जाए। जिस कंट्री में जाना चाहती परमेश्वर की मर्जी के अनुसार प्रभु आपको बेस्ट कंट्री दे में लेकर जाए और स्ट्रगल वाली लाइफ से ज़्यादा निगेटिव की निगेटिविटी की स्पिरिट छोड़कर जा रही है। जो जो फॉरेन कंट्री से देख रहे हैं, यीशु के नाम आजाद हो जाए। बंधन टूटे गए लोग प्रॉब्लम में, परेशानी में है, यीशु के नाम आजाद हो जाए। मैं प्रार्थना करती हूँ उन लोगों के लिए, हालेलुया, जिनके पास बेबी की ब्लेसिंग नहीं है और इतने मिसकैरेज हो चुके हैं, इतना कुछ करवा लिया, इतने खर्च कर चुके हैं, लेकिन कुछ असर नहीं हो रहा है। इसी वक्त श्रापित चीजें छोड़कर जाए यीशु मसीह के नाम में। बेबी ब्लेसिंग की गवाही की घोषणा करते हैं। परमेश्वर दया कर लगातार प्रार्थना में बने रहें, परमेश्वर के वचन को फॉलो करें और परमेश्वर आपको ब्लेस करेगा और बंधन टूट जाएगा यीशु के नाम में। प्रभु अपने बेस्ट किया इनके लाइफ में, इसके लिए धन्यवाद करती हूँ। गवाही के साथ खड़ा करते हम धन्यवाद करते हैं। सारी प्रार्थना को सुनिए, धन्यवाद करते हैं। पिता पुत्र पवित्र आत्मा की तारीफ करते हैं, अपनी महिमा से भरती है, धन्यवाद करते हैं। जो परमेश्वर अनुग्रह और शांति दे यीशु के नाम में। हर एक फॉरेन कंट्रीज देख रहे हैं, आशीष कर, यीशु के लहू में कवर करते, संभाल ले परमेश्वर, गिरने से बचा ले, पाप में गिरने से बचा ले। प्रभु दया को आशीष कर, यीशु के नाम से मांगते हो, आमीन। सभी जन बोले हालेलुया। तो आज की प्रार्थना को एक दूसरे के साथ शेयर करना ना भूले, अपनी गवाही को देना ना भूले, अपनी भेंट, अपनी ऑफरिंग परमेश्वर के राज्य के लिए बोएं, चर्च भवन की जमीन के लिए, हर एक चीज़ों के लिए परमेश्वर के साथ जुड़े रहें, परमेश्वर के संगति के में बने रहें ताकि और ज़्यादा ब्लेस्ड हो सके। तो लगातार मेरे लिए प्रार्थना करें, परिवार की प्रार्थना करें और लगातार मेरा विश्वास है कि प्रार्थना कर रहे हैं और आप सुपर ब्लेस्ड होने जा रहे हैं। बड़ी गवाही आपके लाइफ में आ चुकी है, आमीन। प्रभु में सर्वदा आनंदित रहें, प्रभु में डे बाय डे बढ़ते जाएं। आप सभी लोगों को जय मसीह की। सभी जन बोले हालेलुया।